बारतिय संसिदिय अधिनियम द्वारा सितंबर 1985 में स्थापित किये गए इंद्रा गांधी राश्विय मुक्त विश्वविध धाले में नए सत्र के एडमिशन शिरू हो गए एसी जानकारी इगनु नापपुर के रीजनल डारेक्टर डॉक्टर शिय स्वरूप ने दी इस सवरान उन्होंने कहा कि इस नए सतर के साथ ही नएक कोर्स भी शिरू इस वरश किये जाएंगे BCN से समाथ साते हुए इगनो की रीजनल डारेक्टर डक्टर शी स्वरूप ने जानकारी दी कि इगनो साल में दो बार एडमिशन कराते है जन्वरी और जुले सेशन के लिए ये एडमिशन खुला है जो कोर्णा की वज़े से ओनलाइन होगा साथ ही पंदरा जुले तक ये एडमिशन चारी रहेगा जुले सेशन के लिए अभी एडमिशन खुला है ये आनलाइन होगा और ये पंदरा जुले तक अप्लाइ कर सकते हैं इकनो वेबसाइट का एड़र्स है www.ignou.ac.un इसी में क्यांकि आज की कोविट की टाइम है इसलिए सभी आनलाइन प्रेक्रिया चालू किया इकनो ने जैसे री री स्टेशन फार्म है अभी जोले सेशन के लिए भी तीस जुन तक वो भी आनलाइन जमा कर सकते हैं जैसे एक्जाम फार्म से और एसाइन्मेंट से सभी आनलाइन कर सकते हैं इसके अलावा हमने क्योंकि कोविट की समय में रेग्लर कालेज और स्कूल्स भी वहन्द हो गया हैं इसलिए हम वो भी आनलाइन क्लासेश चालू किया अलाग-अलाग माज्यम से जैसा ग्यान दर्शन टीवी हैं ग्यानवानी रेडियो हैं और आनलाइन लेक्चर्स हैं फेस्बुक हैं यूटूम हैं ये सभी यूज करके हम क्लासेश ले रहें स्टेडी मेटल को भी हमने डिजिटल फाम में देर हैं ये भी आनलाइन एवेलबुल है ये ज्ञान कोश करके उसमें और हर साल की तरह इस बार भी इगनों ने कुछ नया कोर्सेस चालू कर रहे जोले सशन जे एक है यम्मे जोतिश है आलडी इगनों में हम्मे सांस्कृत हैं में जोतिश के लिए भी कोई भी ग्रैडियट इलिजबुल है वैसे म्मे उर्दु भी चालू किया है पहले से हमारे पास सर्टेफिकेट इन उर्दु और डिप्लमाई उर्दु भी है पाट में उर्दु करने के लिए उर्दु पढ़ना और सीखना समझना जरूरी हो जात तो जल्दी ही उसकी काम चालू किया हमने फिलिंग बनाने के जल्दी ही रीजिनल सिंडर का नया कैमपस उधर आ जाएगा कोर्णा काल की वजह से सभी प्रक्रिया ओनलाइन माध्यम से होनी की जानकारी इस वक डॉक्टर शिस्वरूप ने दी आगे उन्होंने कहा कि इस वर्ष भी कोर्णा काल की चर्ते हम स्टेडी माटेरियल को डिचिटल फॉर्म में दे रहे हैं साथ ही उन्होंने बताया कि हर साल की तरह ही इस वर्ष भी एगनों की और से नए कूर्सिस चालू किये गए है केमर पोस्टन राज्चकमार मोर की साथ दिशाहटवार बीसिन न्यूस नाकपूर